बरेली पुलिस को मिली बड़ी काम्याबी पांच करूर की स्मैक के साथ दो बड़ी तसकर गिरफतार तसकरों के पास से लगभग 5 किलो स्मैक तथा उसमें मिलाने वाला लगभग 2 किलो पाउडर बरामत तसकर नदीम उर्फ मुन्ना और मोसीन गिरफतार नदीम उर्फ मुन्ना पर पहले से दर्च हैं 5 एंडी पीएस के मुकदमी चार खंड से लाकर यूपी उत्रा खंड और दिल्ली में करते हैं सप्लाई राजनेतिक पार्टी से भी जुड़े हैं नदीम के तार पते गंज पश्चिमी थाना शेत्र कस्पे से हुई दोनों की ग इन दोनों के नाम मुन्ना उर्फ नदीम तथा मोसीन है यह दोनों भाई हैं और इनके पिता का नाम शकीर है यह दोनों ही पते गंज पश्चिमी छेत्र के ही निवासी हैं इनके पजेशन से चार कीलो 82 ग्राम इसमैक बनामद हुई है जिसकी अंतराष्टी मार्केट में की चीमत लगवग 5 करोड़ आकी गई है और इसके अलावा इनके पास से लगवग 12 किलो 200 ग्राम कट पाउडर और एक किलो 800 ग्राम एक केमिकल बरामद हुआ है जो यूज होता है अफीम से स्मैक कनवर्जन में तो इस भारी मात्रा में स्मैक बरामदी के साथ ही इनसे काफी मह जानकारियां भी मिली है कुछ जानकारी जैसे मिलक रामपूर काशीपूर तथा उत्तराखन दिल्ली इत्यारी में सप्लाई करते हैं और यह कहां से लेके आते हैं यह जारखन के हाइड आउट इसमें कुछ जानकारी मिली है और कहां यह सप्लाई करते हैं इसमें सप्लाई काम तो यही है और इसके अलावा इन्होंने साइड में अपने काम रखे हुए हैं ताकि अपने आपको छिफा सके इन समस्थ पहलों पे हम लोग गहनता से वेचना कर रहे हैं और सीगरी और भी बरामदगी शनिश्चित की जाएगी जी हाँ इसमें नदीम उर्फ मुन्ना का लगबग पांच मुकदमे पहले के भी है और इसका यह पहला मामला है मौसिन का और इसके अतिरिक्त अन्य जगह भी अगर कोई अपरादी कितियास इनका जानकारी होती है तो हम लोग जानकारी करते हैं देखिए जैसा मैंने बताएं इसके पांच मुकदमे का जो नोन अपरादी कितिया से इसमें 2021 में इन्होंने पहला मामला जिसमें पकड़े गए थे ट्रेस हुआ है नदीम उर्फ मुन्ना का इससे पहले से भी काम करने से इंकार नहीं किया सकता और तबसे लगातार यह कारेकर है इनकी ग्रफतारी फटे इसमेक का जो पॉडर है और इसमेक निर्मार करने वाले जो सहयोगी सामागरी है और दो अदद इलेक्टरामिक तराज हुए इस सब की कमाइं कीमत लग लग 5 करोडा की तो देखिए जैसा इनसे प्रात्मिक जानकारी मिली है यह कच्छा माल जारखन से लाते थे और अफीम अब उसको यह कट पॉडर यहां एक केमिकल लखा है चूना और केमिकल मिलाके उसको यह बॉयल करते थे जिससे यह फटता था और उसके बाद बताते हैं उसको कंजन्स करके सुखा के इसमेक बनाते थे और उसकी तिवरिता कम ज़्यादा करने के लिए इन्होंने और भी ए रहे हैं उसका chemical analysis कराया जा रहा है इन सब को मिलाकर यह उसको कब नितिवर्ता करके उसको बेश देखे लिए अब यह सब के बारे में जानकारी कियो रही है फिल्ρχाल जो प्रातमी जानकारी इन से हुई है कि यह कहां किन जनपदों में ऐह से सपलाई करते थे उसके जो पते हमें मालूम हुए हैं उन पे हम लोग की तीम गई हुई है और उसमें हम सीगरी अन्य खुलासा करें देखिए ऐसी कोई जानकारी अभी नहीं है लेकिन इसमें गहनता से पूछताश करके इनके जो भी इनके फारवर्ड और बैकवर्ड लिंकेज़ें उसका झाल